वार्णसी के बिंदू माधव मंदिर को लेकर कोट में एक याचिका दायर की गई है वार्णसी के पंचिकंगा घाट पर बिंदू माधव मंदिर को लेकर भी निशली अदालत में एक याचिका डाली गई और एंगजेब पर मंदिर तुडवा कर मस्जिद निर्मान कराने का दावा चार चुलाई को होगी सुनवाई ग्यानवापी की सर्वे वाले वेडियों को AIM-AIM प्रमुख OVC ने फर्जी करार दिया है बोले अगर वीडियो सच्चा भी है तो इसे मस्जिद पर फर्ग नहीं पड़ेगा यूपी के बुलन शेहर में वाहन चेकिंग के दौरान पुलिस और बदमाशों के बीच मुटभेड हुई एक इनामी बदमाश सलीम गरफतार एक बदमाश मौके से हुआ फरार इस बीच खबर है कि पोलेंड की सुरक्षा के लिए भेजे गए एर डिफेंस सिस्टम उसके लिए सिर्दर्ट बन चुके हैं क्योंकि यूके की तरफ से अप्रेल में ही करीब सो स्काइ सेबर एर डिफेंस सिस्टम हवाई सुरक्षा के लिए पोलेंड भेजे गए थे जिन में सौट्वेर की खराबी के कारण 75 तो इस्तिमाल ही नहीं हो सके जैसे वो UK से पोलेंड आये थे वैसे के वैसे ही खड़े हैं हालनकि बताया जा रहा है कि उनके मरम्मत कर दी गई है लेकिन तैनाती अब तक नहीं हो पाई युक्रेन की सीमा से लगे पोलेंड को ये एर डिफेंस सिस्टम रूस से उसकी सुरक्षा के लिए वहां भेजे गए थे का जाता है कि आवाज की रफ़तार से तीन गुना तेजी से चल रही कि टेनिस बॉल को भी यूके का ये स्काइस के बर एर डिफेंस सिस्टम मात दे सकता है लेकिन का जा रहा है कि अब इन एर डिफेंस सिस्टम को अगर्स तक काम में नहीं ला जाएगा जिस पर लंदन के रक्षा मंत्राले की तरफ से सफाई दी गई कि गर्मियों के आखिर तक इसे तैनाद करने का पहले भी कोई प्लान नहीं था लेकिन दावा ये किया जा रहा है कि यूके की तरफ से आई सफाई में सच्चाई नहीं है क्योंकि पोलंड की सीमा यूक्रेन से लगती है एर डिफेंस सिस्टम को पोलंड भेजने का मकसद यूक्रेन जंग के दौरान पोलंड की सुरक्षा से था यानि अगर गलती से भी रूस की कोई मिसाइल यूक्रेन की सीमा लांग कर पोलंड पहुंच जाए तो पोलेंड की सुरक्षा हो सके इसलिए इनकी तैनाती उसी वक्त होने थी जब जंग शुरू हुई थी पोलेंड यूक्रेन की पश्चिमी सीमा से लगता है जबकि जंग बाद में पूर्वी और दक्षणी यूक्रेन की तरफ से मट गई इसलिए पोलेंड पर बना हुआ खतरा टल गया बारत दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ने वाली अर्थ विवस्ता बन गया पिछले वित्तवर्ष में देश की जीडीपी बढ़त दर में बड़ी उचाल आई और ये 8.7 पृतिशत रही जबकि इससे पहले ये माइनस 6.6 पृतिशत दर्श की गई थी सिद्धु मुसेवाला हत्याकान के बाद राजिस्तान पुलिस ने जोधपूर में शूटिंग कर रहे गायक मीका सिंग की सुरक्षा एतियात के तौर पर बढ़ा दी भिल्ली के सीम अर्विन केजरिवाल ने स्वास्ते मंत्री सतेंद्र जैन की गिरफतारी को गलत बताया और उन पर लगाये गए सभी आरोपों को राजनीती से प्रेरित खरार दिया बिल्कुल फरजी केस है अगर इस केस में एक परसेंट भी कुछ होता मैं खुदी अक्शन ले लेता उदर रूस के सांसद और पुतिन के करीबी अलेक मारोजफ ने एक ऐसा बयान दिया जिसने पूरी दुनिया में खलबली मचा दी उन्होंने रूस की सरकारी मीडिया पर एक कारिकरम के दौरान नेटो के अधिकारियों को अगवा कर लेने की बात कही और उस टीवी शो का एक वीडियो भी सामने आए जिसमें आलेक मारोजफ ये बयान देते दिखाए दिये उन्होंने खुलकर ये बात कही कि नेटू के उन अधिकारियों को अगवा कर लेना चाहिए जो यूक्रेइन के राष्टपती जिलिंस्की से मिलने कीव जाएं। पुतिन के करीबी सांसद आलिक मारोजफ ने बिना लाग लपेट दुनिया के सामने जो बात रखी उसने ये बता दिया कि यूक्रेइन की मदद करने वाले नेटो के अधिकारियों पर बड़ा खत्रा मंड़ा रहा है और ये खत्रा है उन्हें अगवा कर ली जाने का जिसका प्लान खुद रूस के एक सांसद बाकाइदा एक टीवी शो में बता रहे हैं हलांकि उनकी बात सुनकर शो में मौझूद दूसरे लोग चौंक गए लेकिन आलिक मारोजफ बड़ी ही तसली से ये बताने में जुटे रहे कि आने वाले दिनों में नेटो से निपटने का र उसको ले जाए गए तो फिर ये जानना असान हो जाएगा कि युक्रेन की जंग को लेकर उनका प्लान क्या है और रूसके खिलाफ ओ आगे क्या कदम उथाने वाले और ऐसा इसलिए क्यूंकि नेटो देशों से मिले हथियारों के दम पर यूक्रेन के सैनिक रूसी सेना को जोरदार जवाब दे रहे हैं कुछी दिनों में जंग जीत लेने का सपना देखने वाले रूस को तीन महीने से ज़्यादा वक्त तक युद्ध के मैदान में जूजना पड़ रहा है जाहिर है पहले से ही नेटो देशों को अपना दुश्मन मानने वाले रूस की खीज और भी बढ़ गई होगी और पुतिन के करीबी रूस के सांसत की यही चिड़ एक टीवी शो के दौरान दुनिया के सामने आ गई हाला कि उन्होंने युक्रेन जाने वाले नेटो देशों के अधिकारियों को अगवा किये जाने की बात को एक कल्पना करार दिया लेकिन जिस तरह उन्होंने ये बात सब के सामने रखी वो ये बताने के लिए काफी था कि रूस ऐसा कदम उठा भी सकता है क्योंकि उनके अगवा करने वाले बयान के बात जब ये सवाल किया गया कि क्या वो वाकई ऐसे ही सोचते हैं तो उनका जवाब था हाँ इसके साथ ही वो ये भी कहने से नहीं चुके कि ऐसा आने वाले दिनों में जल्द ही हो भी सकता है असल में ये पहली बार नहीं है जब आलेक मारोजफ के बयान से हरकंप मचा हो इससे पहले भी उन्होंने नेटो देश पोलेंड को यूक्रेइन के बाद पुतिन का अगला टार्गेट बताया था उधर भारत और चीज सीमा विवाद जल्द सोलचने की उम्मीजताई चाह रही